हेलो दोस्तों, Subu n sonu channel में आप सभी का स्वागत है। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि को Anant chaturdshi vrat किया जाता है। इस दिन अनंत भगवान की पूजा किया जाता है। अनंत भगवान विष्णु जी का स्वरूप होता है और पूजा के बाद अनंत सूत्र जो कि चौदह गांठ का होता है वो बांधा जाता है। तो इस व्रत में क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, नमक का सेवन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, इस video में आपको जानकारी मिलने वाली है। उससे पहले आप मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को दबा दीजिए ताकि जानकारी आपको प्राप्त हो सके। तो देखिए, इस व्रत का पहला नियम होता है, इसमें नमक का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। कई लोग इस दिन फलाहार, अ, लेते हैं और कई लोग मीठा भोजन करते हैं। और फलाहार जैसे एकादशी को आप कुट्टू का आटा, समा चावल ये सब यूज़ करते हैं। साबूदाना से बनी चीज़ें, आलू के सीरा, शकरकंद के सिका हलवा, ये सब आप बना के खा सकते हैं। अ, तो एकादशी का फलाहार ले सकते हैं। उसके साथ आप चाय, दूध, ड्राई फ्रूट भी ले सकते हैं। मीठा भोजन में आप, अ, जैसे कि आलू की सीरा हुआ, शकरकंद के सीरा हुआ, और भी जैसे दूध से बनी मिठाइयाँ और मीठी दही, ये सब चीज़ें भी आप ले सकते हैं। पर इसमें अनाज का सेवन नहीं करना चाहिए और ना ही नमक का सेवन करना चाहिए। अनंत भगवान को खीर, पूड़ी, पुआ ये सब का प्रसाद लगाया जाता है और कुछ, अ, प्रसाद आप ब्राह्मण को भेज दें, कुछ घर में वितरण कर दें। एक बात का ध्यान रखें, आप फलाहार भी बनाते हैं तो आप देसी घी से बनाएं और देसी घी से नहीं बनाते हैं तो आप मूंगफली का तेल, अ, से बना सकते हैं। पर बाकी तेल जो भी आजकल मार्केट में आ रही है और सरसों का तेल, ये सब बिल्कुल भी यूज़ ना करें, ना ही डालडा घी का यूज़ करें, क्योंकि डालडा घी बहुत ही अशुद्ध होती है, पता नहीं किस चीज़ से बना, बनाते हैं। तो आप इतना बड़ा व्रत करेंगे और थोड़ा सा, आ, जो नियम, आ, आप नहीं मानेंगे तो आपका व्रत खंडित हो सकता है। तो इसीलिए आप ये सब, आ, चीज़ों का ध्यान रखें।